नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। बढ़ते पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारत में 12 S U thirty M K I fighter jet बनाने को लेकर जो प्लान बना हुआ है वो अब एग्जीक्यूट होता हुआ दिखाई दे रहा है और अब इस पर इस साल के अंत में डील हो जाएगी, जिसके बाद ये जो 12 Sukhoi thirty M K I fighter jets हैं वो भारत में बनेंगे। हालांकि ये जो 12 सुखोई थर्टी एम के आई हैं जो नए बनेंगे वो उन विमानों की जगह लेंगे जो पिछले कुछ सालों में भारतीय वायुसेना ने गंवाए हैं। बाकायदा सितंबर 2023 में इंडियन एयरफोर्स ने एच ए एल को एक टेंडर जारी किया और अब ये बात सामने आई है कि रशिया की Sukhoi aircraft corporation H A L की नासिक फैसिलिटी में 12 नए S U thirty M K I fighter jet बनाने के लिए जो ज़रूरी कच्चा माल और सब सिस्टम्स हैं वो एच ए एल को देगी। इसके लिए बाकायदा रशिया की जो एक्सपोर्ट एजेंसी है रोसोबोरोन एक्सपोर्ट वर्तमान में आधिकारिक ऑफर और प्राइसिंग डिटेल को अंतिम रूप देने में लगी है। वर्तमान की स्थिति अगर देखी जाए भारतीय वायुसेना की तो ये जो नए S U thirty M K I fighter jets है वो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं, क्योंकि इस वक्त इंडियन एयरफोर्स में केवल 31 स्क्वाड्रन्स हैं जो कि हमारी ज़रूरी ताकत से कम है। हालांकि इन 12 नए सुखोई थर्टी एम के आई आ जाने से एक बड़ा फायदा तो भारतीय वायुसेना को मिलेगा, साथ ही Bharat L C Tejas mark one A fighter jet पर भी तेजी से काम कर रहा है। और कहा यह भी जा रहा है कि ये जो सुखोई 30 फाइटर जेट्स भारत में बनेंगे वो सुपर सुखोई अपग्रेड के साथ होंगे, जिसमें कि बाद में उत्तम मार्क 3 जो रडार है वो भी लगाया जाएगा। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, दुनिया सिक्स जनरेशन के फाइटर जेट की तरफ आगे बढ़ रही है, लेकिन भारत अभी पांचवी पीढ़ी के फाइटर जेट पर काम कर रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक बात और सामने आई है जो कि भारतीय वायुसेना के पूर्व अधिकारी ने बताई है। उन्होंने कहा कि भले ही दुनिया सिक्स जनरेशन प्लेटफॉर्म पर स्विच कर रही है, लेकिन भारत सीधा सिक्स जनरेशन के प्लेटफॉर्म पर छलांग लगाने के बजाय पांचवी पीढ़ी के ए एम सी ए को प्राथमिकता दे रहा है। साथ ही उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि इस तरीके की जो छलांग अगर हमें लगानी होती तो इसमें और ज़्यादा पैसा और साथ ही साथ जो तकनीकी चुनौतियां हैं वो भी सामने आएंगी। लेकिन यहाँ पर एक बात और है, जो हमारा A M C A mark two variant है वो पांचवी और छठी पीढ़ी के जो फाइटर जेट्स का गैप है उसे पूरा करेगा, और जो A M C A mark two है वो पांचवी पीढ़ी के फाइटर जेट के विपरीत अपने डेटा फ्यूजन ड्राइवन डिजाइन और कई अत्याधुनिक फीचर्स के साथ हवाई युद्ध में क्रांति लाने के लिए तैयार होगा, जो कि मौजूदा पांचवी पीढ़ी के फाइटर जेट से आगे होगा। इसके अलावा जो A M C A mark two की जो डिजाइन फिलोसफी है उसमें इलेक्ट्रॉनिक पायलट और ऑटोनॉमस फ्लाइट क्षमताएं भी होगी, जैसे कि ये ऑटो टेक ऑफ और ऑटो लैंडिंग कर सकता है, जिससे कि पायलटों पर बोझ भी कम होगा। A M C A mark two में एक इसकी रिमोट पायलट क्षमता भी होगी, जिससे कि हाई जी मैन्यूवर्स या युद्ध की स्थिति के दौरान पायलट अक्षमता से जुड़े जोखिमों को कम करने के लिए डिजाइन किया जाएगा। यही नहीं, उन्होंने कहा कि A M C A mark two के जो हथियार होंगे वो भी काफी घातक होंगे, जिसमें कि पॉइंटेड डायरेक्टेड एनर्जी वेपन्स इसमें लगाए जाएंगे। यही वजह है कि भारत सीधा छठी पीढ़ी के फाइटर जेट्स की तरफ स्विच नहीं करेगा, बाकायदा पांचवी और छठी पीढ़ी के जो, जो बीच का गैप है उसे भरेगा A M C A mark two के जरिए।
बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों डीआरडीओ अब Kaveri इंजन प्रोग्राम के लिए 91 किलो न्यूटन थ्रस्ट इंजन पर काफी महत्वपूर्ण प्रगति कर रहा है। अगर मैं वर्तमान की बात करूं तो ड्राई Kaveri इंजन 46 किलो न्यूटन का थ्रस्ट उत्पन्न करता है और डीआरडीओ की योजना में इसे नए आफ्टर बर्नर सेक्शन के साथ जोड़ना है, जो कि इसके आउटपुट को 73 किलो न्यूटन थ्रस्ट तक बढ़ा देगा। हालांकि इस संशोधित इंजन को घातक यूसीएवी प्रोग्राम में इंटीग्रेट करने से पहले पुराने एलसीए Tejas एलएसपी वेरिएंट पर इस्तेमाल करके इसे सर्टिफाइड यानी कि प्रमाणित किया जाएगा। इसके अलावा शुरुआती डिजाइन जो स्टडीज हैं वो भी की गई हैं, जो कि कंप्यूटर एडिट डिजाइन मॉडल्स और ज्योमेट्री बेस्ड एनालिसिस के आधार पर की गई हैं, जिससे कि बहुत ही बेहतर परिणाम सामने आए हैं। और कहा जा रहा है कि मौजूदा Kaveri कोर को संभावित रूप से 55 से यानी कि 55 से 57 किलो न्यूटन ड्राई थ्रस्ट देने के लिए बढ़ाया जा सकता है और आफ्टर बर्नर के साथ जुड़ जाने पर यह 90 किलो न्यूटन से अधिक तक पहुंच सकता है, जो कि वर्तमान में F four zero four I N twenty engine after burner के साथ जो उसका 84 किलो न्यूटन थ्रस्ट है उस थ्रस्ट से कहीं ज्यादा होगा। और अगर भारत Kaveri इंजन के लिए F four zero four I N two zero इंजनों को स्वैप करने का निर्णय लेता है तो मतलब साफ है कि Tejas फाइटर जेट की थ्रस्ट में वृद्धि होगी, इसका बेहतर एक्सीलरेशन होगा, इसकी हायर टॉप स्पीड होगी और इनहांस पेलोड क्षमता होगी, जिससे कि Tejas फाइटर जेट एक बढ़ी हुई पेलोड क्षमता में तब्दील हो जाएगा। और स्वदेशी इंजन प्रोग्राम दोस्तों मिलिट्री टेक्नोलॉजी के लिए विदेशी स्रोत पर निर्भरता को भी कम करेगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों भारत का पहला मिलिट्री ग्रेड का बॉम्बर ड्रोन तैयार होने वाला है और इसे भारत की स्टार्टअप कंपनी ने तैयार किया है। आपको मैं बता दूं कि बेंगलुरु की स्टार्टअप कंपनी अब जल्द ही अपने FWD-200B का अनावरण करने वाली है। इस कंपनी का नाम है flying wedge defence and aerospace यानी कि FWDA, जो कि अपने इस FWD-200B को पहली बार सामने लेके आएगी और ये भारत की डिफेंस टेक्नोलॉजी और एयर पावर क्षमताओं को काफी बढ़ाएगा। इस कंपनी की तरफ से कहा गया है कि ये जो इनोवेटिव बॉम्बर यूएवी है वो भारत की एयर डिफेंस स्ट्रैटेजी को काफी बढ़ा देगा और विशिष्ट मिशनों के लिए ये एक कॉस्ट इफेक्टिव और संभावित लाइफ सेविंग ऑप्शन भी प्रदान करेगा। FWD-200B जल्दी भारत की वायु रक्षा क्षमताओं को बढ़ाएगा और ये अनमैन्ड एरियल बॉम्बर के एक नए युग की शुरुआत करता है, जिन्हें कि आधुनिक युद्ध में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए डिजाइन किया गया है। हालांकि FWD-200 ने इसके पेलोड और ऑपरेशनल सीमा के बारे में खुलासा नहीं किया, लेकिन इस बॉम्बर के नाम से पता चलता है कि ये घातक म्यूनिशंस को अपने साथ कैरी कर सकता है। तो यानी कि दोस्तों भारत के पास भी अब जल्द ही स्वदेशी और घरेलू रूप से विकसित FWD-200B unmanned aerial bomber होगा, जो कि एक नए एरा की शुरुआत करेगा भारत के रक्षा क्षेत्र में। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों भारत ने 6 से 13 मई 2024 के बीच बंगाल की खाड़ी में नोटम वार्निंग जारी किया है। हालांकि किस चीज़ का परीक्षण होगा ये बताया नहीं है, लेकिन विशेषज्ञों का मानना है कि ये एक एयर लॉन्च और शिप लॉन्च मिसाइल का टेस्ट हो सकता है।
बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, अमेरिका और भारत अब अपनी रणनीतिक साझेदारी को और बढ़ा रहे हैं। इसमें नए मास्टरशिप रिपेयर एग्रीमेंट के लिए कोलकाता पोर्ट का ऑडिट किया जाएगा और mastership repair agreement Indo Pacific में तैनात अमेरिकी नौसेना के युद्धपोतों को कोलकाता के बंदरगाह पर महत्वपूर्ण मरम्मत और रखरखाव सर्विसेज मुहैया कराएगा और इससे अमेरिकी नौसैनिक रखरखाव के लिए भारत को एक प्रमुख केंद्र के रूप में स्थापित करके दोनों देशों के बीच संबंधों को और मजबूत बनाएंगे। हालांकि ये कदम पिछले साल अमेरिकी नौसेना के द्वारा लार्सन एंड टूब्रो और मझगांव डॉक शिप बिल्डर लिमिटेड के साथ साइन किए गए सफल मास्टरशिप रिपेयर एग्रीमेंट के बाद आया है और इस नेटवर्क में अब कोलकाता का बंदरगाह शामिल हो जाएगा, जो कि भारत और अमेरिका के महत्वपूर्ण सहयोग को और ज़्यादा बढ़ाता है। और एक बार ये ऑडिट सफल हो जाता है तो अमेरिकी नौसेना के जहाज़ों के लिए कोलकाता की रिपेयर क्षमताओं का लाभ उठाने का मौका मिलेगा, जिससे कि इंडो पैसिफिक में अमेरिका और भारत की रक्षा साझेदारी और मजबूत होगी। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, अमेरिका के एक सीनियर अधिकारी ने चीन और रशिया को कहा है कि परमाणु हथियारों की तैनातगी पर केवल और केवल जो निर्णय है वो इंसान लेंगे, ना कि artificial intelligence. State Department arms control official Paul Dean ने एक ऑनलाइन ब्रीफिंग में कहा है कि परमाणु हथियारों पर मनुष्यों का कंट्रोल होना बहुत जरूरी है। साथ ही उन्होंने कहा कि फ्रांस और ब्रिटेन ने ऐसा किया है। साथ ही उन्होंने कहा कि हम चाइना और रशियन फेडरेशन के बयान का भी स्वागत करेंगे। हालांकि अभी रशिया और चाइना की तरफ से इस बारे में कोई बयान सामने नहीं आया है, क्योंकि आपने देखा होगा कि चाइना लगातार अपने परमाणु हथियारों की क्षमता विकसित कर रहा है, दूसरी तरफ रशिया भी ऐसे ही कर रहा है। तो अमेरिका को एक बड़ी टेंशन हो गई है कि अगर यहाँ पर एआई ने फैसले लेने शुरू किए तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। भारत ने दोस्तों जमीन पर स्थिति को बदलने के अवैध प्रयास में शाक्सम घाटी में निर्माण गतिविधियों को अंजाम देने के लिए चाइना के खिलाफ विरोध दर्ज कराया है। विदेश मंत्रालय की तरफ से कहा गया है कि शाक्सम घाटी भारत का हिस्सा है और भारत ने उन्नीस के चीन पाकिस्तान सीमा समझौते को कभी स्वीकार नहीं किया है, जिसके माध्यम से पाकिस्तान ने गैर कानूनी रूप से इस क्षेत्र को सौंपने का प्रयास किया और हम लगातार यहां पर विरोध दर्ज करा रहे हैं। हमने जमीनी स्तर पर तथ्यों को बदलने के अवैध प्रयास के खिलाफ अपना विरोध दर्ज कराया। साथ ही उन्होंने कहा कि हम अपने हितों की रक्षा के लिए जरूरी कदम भी उठाने का सुरक्षित अधिकार रखते हैं। यानी कि भारत ने यहाँ पे दो टूक बात कह दी है कि अगर आपने काम नहीं रोका यहाँ पर, जो आप यहाँ पर बना रहे हो बुनियादी ढांचा, तो भारत भी जवाब देगा। दरअसल शाक्सम घाटी रणनीतिक रूप से काफी महत्वपूर्ण क्षेत्र है, जो कि पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर का हिस्सा है, यानी कि पीओके का हिस्सा है। अब आप समझिए दोस्तों कितनी बड़ी गलतियां हमारे पुराने राजनेताओं की वजह से हुई, जिसकी सजा आज मिल रही है और आप नतीजे देख रहे हो। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, हिंद प्रशांत क्षेत्र में अब अमेरिका एक बड़ी तैयारी कर रहा है और अब अमेरिका 300 से ज्यादा एडवांस F thirty five fighter jets की तैनाती यहां पर करने जा रहा है। हालांकि अमेरिका यहां पर खुद से इन सभी विमानों को केवल खुद अमेरिका तैनात नहीं करेगा, बल्कि इस क्षेत्र में अपने सहयोगियों को वो इन्हें देगा, जिसमें कि ऑस्ट्रेलिया, जापान, दक्षिण कोरिया और सिंगापुर शामिल है। चाइना लगातार इस क्षेत्र में अपनी गतिविधियों को बढ़ा रहा है, इसीलिए इंडो पैसिफिक में F thirty five fighter jets की मांग तेजी से बढ़ रही है।
2020 में अमेरिका ने 12 F thirty five B short take off और वर्टिकल लैंडिंग विमानों की बिक्री के लिए सिंगापुर को मंजूरी दे दी थी और पहले चार विमान 2026 तक उन्हें सौंपे जाने हैं। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों जल्द ही अब निसार लॉन्च होने वाला है और निसार को नासा और इसरो दोनों ने मिलकर तैयार किया है और ये क्लाइमेट चेंज के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। साथ ही इसके जरिए धरती की निगरानी भी की जा सकती है और इस मिशन को इसी साल लॉन्च किया जाना है। तो फिलहाल तब तक के टॉप Defense Updates. वीडियो के सामने कोई प्रश्न जवाब आपको कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लेकर जरूर पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।